हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार के द्वारा दिया जाने वाला अभ्यास प्रश्न पत्र 2023-24 करेंगे। विषय है विज्ञान और क्लास है एट्थ का। आपका 60 मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है, ढाई घंटे इसका समय है। हम जो सैंपल पेपर कर रहे हैं, सैंपल पेपर वन हम पहले कर चुके हैं, आज हम सैंपल पेपर सेकंड कर रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, बहुत ही कॉमन सी है, हम साथ साथ में इनको कर लेंगे। तो आइए देखते हैं आपका question पेपर यहाँ पे। सबसे पहले हम ध्यान से साथ साथ में हम क्वेश्चन करेंगे, साथ साथ में हम क्वेश्चन को समझेंगे भी। तो देखो क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर वन खंड ए है, इसके अंदर बारह क्वेश्चन है और हर क्वेश्चन वन मार्क का है। तो क्वेश्चन में देखो फर्स्ट में क्या कहा गया है, पेचिश और मलेरिया डैश के कारण होता है। तो पेचिश और मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है, तो हम यहाँ लिखेंगे प्रोटोजोआ। देखो जो छोटे छोटे आंसर है वो मैं यहाँ पे लिखवा दूंगी, बाकी अलग से आपको लिख कर दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर नवीनीकरण स्रोत है, मतलब कि उसे वापस से हम नहीं बना सकते हैं, ऐसा गैर नवीनीकरण। तो देखो जल, मिट्टी और सूर्य ये क्या है, नवीनीकरण है, लेकिन कोयला भी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, क्वेश्चन है क्या कहा गया है, लकड़ी को कोयले में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है कार्बोनाइजेशन। ए आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया, स्वर यंत्र को लैरिंग्स कहते हैं, सही या गलत। तो स्वर यंत्र को लैरिंग्स कहते हैं, ये सही है, सही आपका यहाँ पे आ जाएगा, आप सही पे टिक लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं हम क्या कहा गया है। सारे क्वेश्चन वन मार्क्स के हैं। पहेली ने दिए गए बीकर में, देखो क्या कहा गया है यहाँ पे, एक सेकेंड हम इसको सही करते हैं। क्या कहा गया है, पहेली ने दिए गए बीकर में तरल ए का प्रयोग करके एक परिपथ बनाकर एक प्रयोग स्थापित किया, जैसा कि नीचे दिया गया चित्र में दिखाया गया है। उसने देखा कि बल्ब चमक रहा है, फिर उसने एक तरल की जगह बी तरल में ए को बी में बदल दिया। इस बार बल्ब नहीं चमका। बूझो ने बल्ब के स्थान पर एलईडी लगाने का सुझाव दिया। उन्होंने देखा कि एलईडी चमकती है, व्याख्या कीजिए। तो पहले क्वेश्चन समझते, देखो क्या कहा जा रहा है कि जो बूझो है उसने फर्स्ट यहाँ पे ये ए लिक्विड लिया तो देखा कि बल्ब क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है। अब उसने ए की जगह लिक्विड बी ले लिया और अब देखा कि बल्ब नहीं चमक रहा। अब यहाँ पे उसने एलईडी ली, एलईडी ली तो वो चमक चमक रहा है। इसकी आपको व्याख्या करनी है कि ऐसा क्यों हुआ। तो इसका रीज़न ये है कि जो एलईडी ली गई है वो क्या करती है, बहुत कम लाइट पर क्या कर देती है, ग्लो कर देती है। तो ए क्या होगा, बहुत गुड कंडक्टर होगा। जो बी है वो क्या हो सकता है, पुअर कंडक्टर, मतलब कि जो विद्युत का बहुत कम चालक होगा, जबकि ए क्या होगा, विद्युत का बहुत ज़्यादा सुचालक होगा। तो आंसर देखते हैं इसका। तो इसे हम समझ लेते हैं, आप अपनी लैंग्वेज में इसको शॉर्ट करके लिख सकते हैं। देखो क्या कहा गया है कि तरल ए बिजली का अच्छा संवाहक है या सुचालक है, वह अधिकतम धारा को प्रवाहित करने के लिए अनुमति देता है और बल्ब को चमकने के लिए पर्याप्त है। मतलब कि क्या कह रहे हैं कि ए जो है एक अच्छा सुचालक है, जिससे कि क्या हो रही है, अच्छी लाइट वो क्या करता है, अधिक धारा को, विद्युत धारा को प्रवाहित करता है, जिससे कि जो बल्ब है जल जाता है। लेकिन जब इसे तरल बी से बदल दिया जाता है तो बल्ब चमकता नहीं है, क्योंकि तरल बी में का जो माध्यम है वो कमज़ोर हो गया है। जो हमने लिक्विड यहाँ पे चेंज किया है ना, वो क्या हो गया, थोड़ा वीक हो गया, कमज़ोर हो गया, जिसकी वजह से बल्ब नहीं जलता। लेकिन जो बल्ब को चमकाने में असमर्थ है। लेकिन जब इसकी क्या है, लेकिन वो थोड़ी थोड़ी क्या है, करंट को पास कर रहा है, विद्युत धारा को थोड़ा थोड़ा पास कर रहा है, जिसकी वजह से, क्योंकि एलईडी कम वोल्टेज में जल जाते हैं, इसीलिए कम वोल्टेज वाली एलईडी को चमकाने के लिए समर्थ है। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि जो तरल ए है वो क्या है, अधिक सुचालक है, अच्छा सुचालक है, लेकिन जो तरल बी है वो कम सुचालक है, वो कम विद्युत धारा को प्रवाहित कर रहा है, जिससे कि कम वोल्टेज की जो एलईडी है वो जल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा लेंथी है लेकिन समझ के करना है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी में अथवा में दिया गया है, आँसू जल में चीनी का घोल विद्युत का संचालन नहीं करता क्यों? तो देखो आँसू जल क्या होता है, जिसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं होता, कोई रसायन नहीं होता, उसे हम आँसू जल कहते हैं। तो आँसू जल में विद्युत का संचालन नहीं होता, लेकिन अगर आँसू जल में चीनी डाल देते हैं तब भी वह विद्युत का संचालन नहीं करता, क्योंकि चीनी में कोई आयंस नहीं होता। चीनी एक यौगिक है, इसके अंदर इसको अगर पानी में डालेंगे तो कोई आयन नहीं जाएगा इसके अंदर, जिसकी वजह से क्या है, विद्युत का हमें पता है कि आयंस चाहिए होते हैं, इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, प्लस माइनस इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जो विद्युत धारा है वो प्रवाहित होती है। लेकिन जब चीनी का घोल डालेगा तो वो यौगिक है, जिसमें कि कोई भी आयंस नहीं होंगे, अगर आयंस नहीं होंगे तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो देखते हैं आंसर, देखो आंसर में क्या कहा गया है यहाँ पे, चीनी यौगिक है और यह पानी में आयनित नहीं होती है, मतलब जो पानी में इसको घोलते हैं तो आयनित नहीं होती, जिससे कि विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। लेकिन जब आसुत जल में नमक मिलाया जाता है तो नमक में आयरन, यहाँ पे आयन लिखा जाएगा, यहाँ पे क्या होता है, नमक में क्या होते हैं, आयन होते हैं, सोडियम और क्लोराइड, जिसकी वजह से ऐसा घोल बनता है जिसमें विद्युत का धारा का संचालन होता है। तो ये नमक वाला तो यूं ही बता दिया, लेकिन हाँ ये वाला बताया कि चीनी के अंदर कोई आयन्स नहीं होते, जिसकी वजह से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट में क्या कहा गया, सिक्स क्वेश्चन में, आंख की उन कोशिकाओं के नाम बताइए जो तेज रोशनी और मंद रोशनी के लिए प्रति संवेदनशील होते हैं। तो यहाँ पे कोन और शंकु आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा कोन या छड़ कहेंगे हम इसे, हिंदी में छड़ कहेंगे, छड़ आ जाएगा तेज रोशनी के लिए और मंद रोशनी के लिए आ जाएगा शंकु। शंकु क्या है, धीमी रोशनी के लिए होता है और छड़ क्या होता है, तेज रोशनी के लिए। पिन होल कैमरे से बनी छवि उल्टी होती है, तो ये हो जाएगा सही। पिन होल कैमरे में से जो छवि बनती है, जो फोटो बनती है वो कैसी होती है, उल्टी, तो ये कथन क्या आ जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवंथ, वे जीव जो सीधे बच्चों को जन्म देते हैं उन्हें जरायुज कहते हैं। उन्हें क्या कहा जाता है, जरायुज। इस तरह से आप लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहा गया, खरपतवार को डैश नामक रसायनों द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो खरपतवार नाशी, हम क्या कहते हैं इसको, खरपतवार नाशक, खरपतवार नाशक द्वारा क्या किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। इन जो खरपतवार नाशी होते हैं उन्हीं से क्या किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, किन्हीं दो रबी फसलों के नाम बताइए। अच्छा एक सेकंड, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है छड़ जो है वो मंद रोशनी के लिए संवेदनशील होता है, जबकि शंकु जो है वो तेज रोशनी के लिए संवेदनशील होता है। थोड़ा सा अभी उल्टा बता दिया मैंने, बात थोड़ा सा कर रही थी। तो जो छड़ है वो क्या है, मंद रोशनी मतलब कम रोशनी के लिए संवेदनशील है, जबकि जो शंकु है वो तेज रोशनी के लिए संवेदनशील है। उसके बाद देखो हम क्वेश्चन कर रहे हैं यहाँ पे, खरपतवारनाशी हम कर चुके हैं यहाँ पे, तो देखते हैं आंसर। देखो क्या हो जाएगा, रबी की फसल गेहूं, जौ, आलू, चना, मसूर, अलसी, मटर, सरसों। आपको कोई भी दो नाम बता देने हैं, गेहूं, जौ, आलू, चना, मसूर, मटर, आप कुछ भी दो यहाँ पर याद करके लिख सकते हैं। खरीफ और रबी की फसल जरूर करके जाइएगा, दोनों में से कोई एक जरूर आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया है, जब दो विपरीत दिशाओं में कार्य, जब दो बल विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं, मतलब एक इस डायरेक्शन में लग रहा है और एक इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो, तो कार्य करने वाला कुल बल दोनों बलों के बीच का अंतर होता है। हाँ, तो देखो क्या कहा गया, अगर यहाँ पे भी पाँच है और यहाँ पे भी पाँच है तो दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, जीरो, अगर दोनों बल बराबर होंगे। तो क्या कहा जा रहा है, ये कथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर दोनों बलों का, जो दो बलों के बीच विपरीत दिशाओं में कार्य कर रहा है तो कार्य करने वाला कुल बल दोनों बलों के बीच का अंतर हो जाएगा, ये कथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब है दबाव क्या है, नेक्स्ट इलेवंथ क्वेश्चन है, दबाव क्या है। तो किसी भी वस्तु पर लगने वाला जो बल है उसे हम क्या कहते हैं, दबाव कहते हैं। देखो क्या हो जाएगा, दबाव। दबाव किसे कहते हैं, दबाव को किसी वस्तु पर लगाए गए भौतिक बल के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तो इसको इजी वे में लिख सकते हैं, किसी भी वस्तु पर लगने वाले बल को हम क्या कहते हैं, दबाव कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए, ध्वनि एक प्रकार की ऊर्जा है। ध्वनि क्या है, एक प्रकार की ऊर्जा है। ये सारे वन वन क्वेश्चन थे। अब है टू मार्क्स के क्वेश्चन। तो फर्स्ट में क्या कहा गया है, निम्नलिखित चित्रों में अलैंगिक जनन के प्रकार और संबंधित जीवों को पहचानिए और उनके नाम बताइए। ओके, हमें बताना है कि किस तरह का अलैंगिक जनन है यहाँ पर। तो आप देखेंगे तो अलैंगिक जनन क्या है, यहाँ पे बड बन रही है, मुकुल बन रहा है, तो इसे हम कहते हैं मुकुलन। तो अलैंगिक जनन किस प्रकार का हो जाता है यहाँ पर, मुकुलन। और उन्होंने पूछा ये एग्जाम्पल किसका है, तो ये है हाइड्रा का। तो आप यहाँ पे इस तरह से दोनों ही आंसर लिख देंगे। फर्स्ट में लिख देंगे मुकुलन और सेकंड एग्जाम्पल में इसका जो एग्जाम्पल है ये किस चीज़ का डायग्राम है, आ, ये है हाइड्रा का डायग्राम, तो आप हाइड्रा यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया इसी के आंसर में, नेक्स्ट क्वेश्चन में अलैंगिक जनन प्रजनन क्या है, उदाहरण के तौर पर दो जीवों के नाम बताइए जिनमें यह होता है। फर्स्ट डेफिनेशन बतानी है, सेकंड बताना है किसमें यह होता है अलैंगिक जनन। ओके, आंसर देखते हैं। तो देखो क्या कहा गया है, अलैंगिक प्रजनन। प्रजनन का वह एक तरीका है जिसमें एक ही माता पिता द्वारा, एक ही माता या पिता द्वारा नई संतान पैदा की जाती है, जिसमें एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है, एक ही पेरेंट द्वारा, एक ही माता या पिता द्वारा क्या किया जाता है, नई संतान पैदा की जाती है, उसे अलैंगिक जनन कहते हैं या प्रजनन कहते हैं। जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, हाइड्रा हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, आप कोई भी एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं, पैरामीशियम हो गया, ये सब क्या करते हैं, अलैंगिक जनन करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित का उत्तर दीजिए। हव, कोयले को हवा में जलाने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो जब कोयले को हवा में जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या है, उत्पन्न होती है। किस पेट्रोलियम उत्पाद का उपयोग करके डाई क्लीनिंग के लिए विलायक के रूप में के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो पर क्लोरोइथिलीन। आइए देखते हैं इन दोनों के आंसर। तो देखो क्या हो जाएगा, फर्स्ट का हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड गैस CO2 लिखेंगे, सेकंड का हो जाएगा पर क्लोरोइथिलीन, इसके इसको हम डाई क्लीनिंग के लिए यूज करते हैं। Next question, question number four देखिए क्या है, एक वस्तु 100 हर्ट्ज पर कंपन करती है, इसकी समाविधि क्या होगी? तो समाविधि का रूल लगाकर हमें इसे जो फॉर्मूला है पुट करके इसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखो इस तरह से करेंगे, समाविधि का फॉर्मूला होता है एक बटा आवृत्ति, तो आवृत्ति कितनी दी गई है यहाँ पे 100, तो एक बटा हंड्रेड करेंगे और जब सोल्व करेंगे तो पॉइंट जीरो वन, यहाँ पे जीरो वन सेकेंड इसका आंसर आ जाएगा। Next question, question number fifth देखते हैं क्या कहा गया है, निम्नलिखित परिपथ को ध्यानपूर्वक निरीक्षण करना है। किस परिपथ में बल्ब जम, चमकेगा ये बताना है। चित्र में दिए गए सर्किट पर हाँ या नहीं लिखकर उत्तर देना है। तो देखो यहाँ पे क्या किया गया, सेल लगाया गया है, बल्ब लगाया गया है दोनों तरफ, यहाँ पर इरेजर लगाया गया है, यहाँ पर स्टील की स्पून लगाई गई है। तो आपको बताना है कि कहाँ पर जो बल्ब चमकेगा, तो हम कहेंगे यहाँ पर इस वाली सेकंड कंडीशन में बल्ब चमकेगा और यहाँ पर नहीं चमकेगा। ठीक है, फर्स्ट में नहीं लिखना है, सेकंड में हाँ लिखना है आपको। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं, यदि आप कॉपर सल्फेट विलयन में विद्युत यदि आप कॉपर सल्फेट विलयन के माध्यम में विद्युत प्रवाहित करते हैं तो तांबा बैटरी के डैश टर्मिनल से जुड़ी प्लेट पर जमा हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि विद्युत के माध्यम में किसी अन्य सामग्री पर किसी वांछित धातु की परत जमा कर, कर जाते हैं तो उस प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहा जाता है। तो यहाँ पे धनात्मक, ऋणात्मक फर्स्ट में क्या आ जाएगा, नेगेटिव, तो ऋणात्मक लिखेंगे आप इस तरह से। ऋणात्मक प्लेट पर क्या, टर्मिनल पर क्या हो जाएगा, नेगेटिव टर्मिनल पर क्या हो जाएगा, प्लेट पे जो कॉपर जमा हो जाएगा। और सेकंड को कहते हैं विद्युत लेपन, विद्युत लेपन मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से लिखेंगे। जब भी किसी एक सामग्री पर दूसरी, एक धातु पर दूसरे का क्या किया जाता है, वांछित तरीके से क्या धातु की परत जमा की जाती है, तो उससे विद्युत लेपन कहा जाता है। देखो इस तरह से लिखेंगे, जब कॉपर सल्फेट के घोल में करंट प्रवाहित किया जाता है, विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, तो कॉपर बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल पर, अगर नेगेटिव नहीं तो ऋणात्मक, जो भी आप चाहें वो लिख सकते हैं, ऋणात्मक टर्मिनल पर जमा हो जाएगा। सेकंड को इलेक्ट्रोप्लेटिंग या विद्युत लेपन कहा जाता है। क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स क्वेश्चन में क्या कहा गया है, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए उपकरण का नाम बताइए। तो बैरोमीटर होता है, जिससे हम क्या करते हैं, बैरोमीटर लिखते हैं उसको, जिससे हम क्या करते हैं, विद्युत का जो वायुमंडलीय दबाव है उसको मापने के लिए यूज किया जाता है बैरोमीटर। और संपर्क बल के दो उदाहरण, तो संपर्क बल किसी भी वस्तु को, अलमारी को धक्का देना, क्योंकि दो चीजें संपर्क में आ रही है, बॉल को पुश करना या लात मारना, या इसके अलावा कह सकते हैं दो आपस में पंजा लड़ाना, ये भी क्या है, सब संपर्क बल है। तो आइए देखते हैं आंसर। देखो क्या आंसर हो जाएगा इसका, फर्स्ट में हो जाएगा बैरोमीटर। बैरोमीटर से हम क्या करते हैं, जो बैरोमीटर है वो वायुमंडलीय दाब मापने के लिए काम आता है। संपर्क बल वह बल है जो दो वस्तुओं के बीच में संपर्क बिंदु के बीच कार्य करता है। किसी कार को पहाड़ी पर धक्का देना, गेंद को लात मारना या कार को वैसे भी धक्का देना, किसी अलमारी को खींचना, बेड को खींचना, पिल्लो को धक्का देना, या कुछ भी आप लिख सकते हैं, किसी भी चीज़ को धक्का देना, बाल्टी खींचना ना, ये सब क्या हो जाएंगे, दो संपर्क बल के उदाहरण हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फसलों की वृद्धि के लिए तीन महत्वपूर्ण कारक कौन कौन से? तो फसलों की वृद्धि के लिए देखो अच्छा जल, अच्छी वायु मिले, अच्छी सॉइल मिले, फर्टिलाइजर मिले, मैन्योर मिले, ये सब क्या हो जाएंगे, अच्छे कारक हो जाएंगे। जुताई क्या है इसके बारे में बताना है, तो आइए देखते हैं इसका आंसर। देखो क्या कहा गया है यहाँ पर, सभी खेतों सभी खेतों को फसलों को बढ़ाने के लिए मिट्टी, पानी, हवा, प्रकाश, इन सब की आवश्यकता होती है। तो ये अगर अच्छे मिलते हैं, अच्छी मिट्टी मिलती है, अच्छा पानी मिलता है, अच्छी हवा मिलती है, अच्छी धूप मिलती है, तो क्या होंगे, खेत जो है, जो फसल है वो क्या होगी, अच्छी ग्रो करेगी। सेकंड है बीज जुताई। जुताई कृषि क्षेत्रों में मिट्टी को ढीला करना या मोड़ने, मिट्टी को हिलाना, हवा देना, हवा बनाना उसके अंदर, इस प्रक्रिया को कहते हैं। इसे जोतना के नाम से भी जाना जाता है। आमतौर पर इसे लकड़ी या लोहे की हल्की सहायता से किया जाता है। तो मिट्टी को ढीला करना, लूजिंग करना उसको, है ना, उसमें क्या करना, उसमें हवा भरना, हवा भरने का मतलब है कि उसमें ढीला करना, आप समझ सकते हैं ढीला करना क्या कहा जा रहा है। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, जुताई कहते हैं। और यहाँ पे इसके लिए लकड़ी का या लोहे के हल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं क्या कहा गया है यहाँ पर। निराई गुड़ाई से आप क्या समझते हैं, निराई गुड़ाई की प्रक्रिया क्यों आवश्यक है, निराई गुड़ाई के लिए अपनाई जाने वाली विधियों के नाम बताइए। तो देखते हैं आंसर इसका। आंसर देखिए क्या है, फसली पौधों से प्रतिस्पर्धा करने के करने वाले अपशिष्ट पौधों को हटाने की प्रक्रिया को निराई गुड़ाई कहा जाता है। तो देखो क्या कहा जाता है, जो फसली पौधे होते हैं, जो क्रॉप होती है, फसल होती है, उसके साथ साथ में कई बार क्या है, अपशिष्ट पौधे लग जाते हैं, एक्स्ट्रा पौधे लग जाते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं होती है। तो उन अपशिष्ट पौधों को हटाने की जो प्रक्रिया है उसे निराई गुड़ाई कहा जाता है। इसकी क्यों ज़रूरत होती है, क्योंकि खरपतवार क्या करते हैं, पानी, धूप, पोषक तत्वों को प्राप्त करने के लिए फसलों के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं। मतलब क्या करते हैं कि अगर एक ही एक ही जगह दो पौधे लगे होंगे तो दोनों ही क्या करेंगे, न्यूट्रिशन लेंगे, पूरा जो फसल को मिलना था वो उस खरपतवार को मिलेगा। तो इसीलिए वो क्या करते हैं, उसके साथ में प्रतिस्पर्धा करते हैं। अब इसको किस तरह से नियंत्रित किया जा सकता है, खरपतवार को नष्ट करने के लिए उन्हें मिट्टी के साथ जोता जा सकता है, मतलब उन्हें क्या किया जाए, उखाड़ दिया जाए या खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जा सकता है। कुछ रसायन होते हैं जिनका प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, खरपतवार नाशी को हटा सकते हैं। तो एक क्या कहा जा सकता है कि उन्हें उखाड़ा जा सकता है, उखाड़ के मिट्टी में मिला दो, या फिर क्या किया जा सकता है, खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहा गया, सिंचाई क्या है, सिंचाई की मुख्य दो विधियों के नाम लिखिए और उन्हें संक्षेप में परिभाषित कीजिए। देखो क्या है, फसलों को पानी देने की प्रक्रिया को सिंचाई कहते हैं। तो बहुत ही आसान है कि जब जब कोई किसान फसल लगाता है तो उसको जो पानी देता है वो उस प्रक्रिया को सिंचाई कहते हैं। सिंचाई की दो विधियां, स्प्रिंकल प्रणाली या बौछारी प्रणाली। इस प्रणाली का प्रयोग करके उबड़ खाबड़ भूमि पर किया जाता है जहाँ पानी कम उपलब्धता होता है। तो स्प्रिंकल में क्या किया जाता है, एक जैसे फुहारा होता है ना, उस तरह से पानी ड्रॉप ड्रॉप करके दूर जगह लग, दूर दूर तक जाता है, जिससे कि क्या होता है, पानी कम लगता है और ज़्यादा जगह तक पहुंच जाता है। आप थोड़ा और ऐड कर लीजिएगा। और एक होता है ड्रिप सिंचाई, इस प्रणाली का प्रयोग करके पानी बचाने के लिए किया जाता है, क्योंकि यह पानी को जड़ों की, पानी को पौधों की जड़ों तक बूंद बूंद करके प्रवाहित करने की अनुमति देता है। इसमें क्या होता है, पानी में बूंद बूंद करके पौधों की जड़ों तक पानी जाता है, जिससे पानी वेस्ट नहीं होता। और सेकंड फर्स्ट में क्या है, फुहारा लग जाता है, एक ऊपर फुहारा करके लगा देते हैं, जिससे पा-, जो पानी है वो सभी पौधों तक दूर तक पहुंच जाए। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न, क्वेश्चन नंबर नाइन। यहाँ पे एक मैचिंग करनी है हमें, तो आइए देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन में हम मैचिंग करते हैं। यहाँ पर देखो सबसे पहले क्या कहा गया है, आ, कोयला। कोयला क्या है, एक जीवाश्म ईंधन है। कोयला क्या है, एक जीवाश्म ईंधन। कैरोजीन, कैरोजीन यहाँ पे क्या है, मोम जैसा पदार्थ है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम अच्छा ईंधन। अच्छा ईंधन किसे कहेंगे, जो अधिक ऊर्जा का उत्पादन करता है, तो डी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। तेल रिफाइनरी, तो बरौनी क्या है, एक तेल रिफाइनरी है, ठीक है। उसके बाद कैरोसिन, कैरोसिन कहाँ यूज किया जाता है, लैंप में एज ए ईंधन, जब कोई लैंप जलाया जाता है तो उसमें एज ए ईंधन यूज किया जाता है। और यहाँ पे है पै-, पैराफिन मोम, पैराफिन मोम का उपयोग वैसलीन बनाने में किया जाता है। तो देखो ये आपको इस तरह से मैच करना है, थ्री मार्क्स का है, हाफ ऑफ मार्क्स का है, ध्यान से आप कर लीजिएगा। दोनों ही सैंपल पेपर में मैचिंग दिए गए हैं तो ज़रूर करके जाइएगा। नेक्स्ट देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन में हम देखते हैं क्या कहा गया है। प्रश्न नंबर टेन में देखिए क्या क्वेश्चन है, जब हम कोई ध्वनि सुनते हैं तो हमारे, क्या हमारे शरीर का कोई हिस्सा कंपन करता है, भाग का नाम बताइए। तो स्वर तंत्र हम लिखेंगे, स्वर यंत्र, जो गला है, गले के अंदर जब आप हाथ लगा के देखो तो स्वर यंत्र क्या करता है, कंपन करता है जब हम बोलते हैं। तो जब हम सुनते हैं, देखो क्या कहा, जब हम सुनते हैं तो क्या हमारे शरीर का कोई हिस्सा कंपन, सो यहाँ पे बोलने का नहीं कहा गया, यहाँ पे सुनने के बारे में कहा गया कि जब हम सुनते हैं तो कौन सा कान का जो इस, जो शरीर का कौन सा हिस्सा कंपन करता है, तो ईयर ड्रम आ जाएगा, हमारा कान का जो पर्दा है वो आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी आंसर करवाऊंगी, देखते हैं नेक्स्ट। अपने इलाके में ध्वनि प्रदूषण के दो स्रोतों की सूची बनाइए। आपके आसपास कहाँ से शोर होता है उसके बारे में बताइए। तो टेली, आप ये कह सकते हैं कि टीवी का शोर हो सकता है, कोई म्यूजिक बज रहा है उसका शोर हो सकता है, या फिर लाउड स्पीकर बज रहे हैं, कुछ भी आप लिख सकते हैं, दो पटाखे बज रहे हैं, तो ये क्या है, शोर होने के सूचक हैं। नेक्स्ट देखो क्या है, हमने सीखा है कि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपन आवश्यक है। जब भी ध्वनि उत्पन्न करनी है, साउंड कुछ प्रोड्यूस करनी है, तो उसके लिए कंपन, वाइब्रेशन आवश्यक है। बताइए कि प्रत्येक कंपित वस्तु से उत्पन्न ध्वनि हम क्यों नहीं सुन पाते। तो बहुत सारी ऐसी आवाज़ें ना जो हम सुन नहीं पाते हैं, तो ऐसा क्यों हम सुन नहीं पाते हैं। तो आइए देखते हैं तीनों क्वेश्चन के आंसर, और इसके साथ में इस क्वेश्चन का भी आंसर देख लेंगे। प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करने की तीन विधियां लिखिए।
तो देखो फर्स्ट का आंसर क्या होगा, जब ध्वनि तरंगे कानों तक पहुंचती है तो कान के पर्दे कंपन करते हैं। वो मैंने सुनने के लिए तो जब बोलने में तो क्या होता है, स्वर यंत्र कंपन करता है, जो सुनने के लिए कान के पर्दे क्या करते हैं, कंपन करते हैं। बी का क्या है, टीवी या ट्रांजिस्टर उच्च मात्रा में अगर तेज आवाज में चल रहे हैं, उच्च मात्रा यहाँ पे लिख दीजिएगा तेज आवाज में चल रहे हों, ठीक है, लाउड स्पीकर चल रहा हो, बसों, कारों, टॉर्क जो ट्रकों का हॉर्न है, घरेलू उपकरण मिक्स मिक्सचर है, डेजर्ट कूलर है, पटाखे फोड़ना, इन सब में कि कुछ भी आप लिख सकते हैं जब आपको शोर का अनुभव होता है। थर्ड क्वेश्चन में कहा था कि हमें हर ध्वनि हम क्यों नहीं सुन पाते, हर तरह की आवाज़ हम क्यों नहीं सुन पाते। यदि किसी कंपित पिंड द्वारा उत्पन्न ध्वनि श्रव्य सीमा में है, हमारे कान की एक सीमा है, एक रेंज है, उसी में हम क्या कर सकते हैं, कोई भी चीज़ को सुन सकते हैं, जो कि बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक की होती है। अगर उससे कम या उससे ज़्यादा अगर कोई ध्वनि है तो उसे हम नहीं सुन सकते हैं। तो हमारे इस यदि किसी कंपित पिंड की अगर कोई आवाज़ कर रहा है, उस पिंड की जो ध्वनि है वो बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार तक की अवधि की सीमा के बीच है, तो हम ध्वनि, हमें ध्वनि सुनाई देगी, अन्यथा हम ध्वनि को नहीं सुन पाएंगे। हमने क्योंकि हमने सीखा है कि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपन की आवश्यकता होती है। तो ये लाइन मत लिखिएगा, बस ये लिख दीजिएगा हम सिर्फ बीस से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज हर्ट्ज तक की जो ध्वनि है उसको सुन सकते हैं, उससे कम या ज़्यादा हम जो ध्वनि है उसको नहीं सुन सकते हैं। उसके अलावा ध्वनि प्रदूषण के बारे में पूछे किस तरह से उनको रोक सकते हैं, तो आइए देखिए क्या है। हम उपयोग में जो उपयोग में नहीं है उन उपकरणों का उपयोग बंद कर दें, ईयर प्लग का उपयोग करके, ध्वनि कम करके, अधिक से अधिक पेड़ लगाकर, वाहनों या मशीनों को नियमित रख रखाव करके, पटाखे ना जलाकर, है ना, लाउड स्पीकर ना चलाकर, इन सबको करके हम क्या कर सकते हैं, ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या कहा गया है, यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा बल है। देखो, एक धनुर्धर लक्ष्य पर निशाना साधते हुए अपने धनुष को खींचती है, वह जब तीर को छोड़ती है तो वह लक्ष्य की ओर बढ़ने लगता है। इस सूचना के आधार पर निम्नलिखित प्रकथनों में दिए गए शब्दों का प्रयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। ओके, हमें इन शब्दों का प्रयोग करके क्या करना है, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। देखो, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर एक बल लगाती है जिसके कारण इसकी डैश में परिवर्तन होता है। तो देखो क्या कहा जा रहा है, धनुष को खींचने के कारण, एक सेकेंड, देखो क्या हो जाएगा, एक धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर एक बल लगाती है जिसके कारण इसकी आकृति में, देखो यहाँ पे लिखा है ना आकृति, तो उसकी आकृति में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। ये नंबर वन पे आ जाएगा, ठीक है। सेकंड देखिए, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाया गया बल पेशीय बल, किसका उदाहरण है यहाँ पर, पेशीय बल का, तो ये हो जाएगा सेकंड का आंसर। उसके बाद तीर की गति की अवस्था में परिवर्तन के लिए उत्तरदायी बल एक प्रकार का संपर्क बल है। तीर की गति की अवस्था में परिवर्तन करने के लिए अगर हम तीर गति जा रही है उसको परिवर्तन करना है, मान लो इस तरह डायरेक्शन में तीर जा रहा है, उसकी गति में हमें परिवर्तन करना है, तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा, संपर्क बल। तो थर्ड में आ जाएगा संपर्क बल, ठीक है, ये थर्ड का आंसर हो जाएगा। कि तीन हो गए। अब नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर फोर्थ में क्या कहा गया है, जब तीर लक्ष्य की ओर गति करता है, जब तीर लक्ष्य की ओर गति कर रहा है तो इस पर लगने वाला बल गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण बल और वायु के कारण क्या होगा, घर्षण बल।
वायु के कारण घर्षण के कारण होगा। तो देखो यहाँ पे एक बार देख लेते हैं आंसर। फर्स्ट में आकृति आ जाएगा, सेकंड में पेशीय बल आएगा, थर्ड में संपर्क बल आ जाएगा, फोर्थ के फर्स्ट में आ जाएगा गुरुत्व और फिफ्थ में आ जाएगा यहाँ पर घर्षण बल। ये देखो यहाँ पे इस तरह से आपको इनको सोल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, सेक्शन सी स्टार्ट हो गया, सिक्स मार्क्स के हर क्वेश्चन है इसके अंदर, पैराग्राफ दिया गया है और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आइए देखते हैं, आंसर करते हैं सोल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखते हैं, सूक्ष्म जीव कई प्रकार से हानिकारक होते हैं। सूक्ष्म जीव मनुष्य, पौधों, जानवरों बीमा, में बीमारियां पैदा करते हैं। भोजन, कपड़े और चमड़े को भी खराब कर देते हैं। कुछ सूक्ष्म रोग संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में हवा, पानी, भोजन या शारीरिक संपर्क के माध्यम से फैलते हैं। कुछ कीड़े और जानवर ऐसे होते हैं जो रोग पैदा करने वाले रोगाणुओं के वाहक के रूप में कार्य करते हैं। अब उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आइए देखते हैं। रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। तो जो रोग उत्पन्न करते हैं उन्हें रोगजनक कहते हैं। सी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कीट डेंगू वायरस के वाहक के रूप में कार्य करता है? तो डेंगू वाहक किससे होता है? डेंगू वाहक होता है मा, जो मादा एडीज लिखा गया है यहाँ पर, बी आंसर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। एडीज से क्या होता है? डेंगू होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए, रॉबर्ट कोच ने 1876 में जीवाणु बेसिलस एंथ्रेसिस की खोज की। डैश रोग को बनाता है, जो जो कौन से रोग को बनाता है? बेसिलस एंथ्रेसिस एंथ्रेक्स रोग को बनाता है। ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया है, कुछ सूक्ष्मजीव रोग संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में हवा, पानी, भोजन या शारीरिक संपर्क के माध्यम से फैलते हैं, कहलाते हैं। तो कुछ रोग ऐसे होते हैं, कुछ सूक्ष्मजीव रोग जो है एक स्वस्थ संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में होता है, जिसे हम संचारी रोग कहते हैं। ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है? थर्टीन, विद्युत परिपथ वह नि, निरंतर बंद पथ है जिसमें कि अनुदिश विद्युत धारा बैटरी के धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर प्रवाहित होती है। विद्युत परिपथ में एक सेल, बैटरी, कनेक्टिंग तार, वायर, बल्ब, स्विच आदि होते हैं। अब देखो, विद्युत परिपथ के उपकरणों का उपयोग करते समय निम्नलिखित में से कौन सी सावधानी बरतने की आवश्यकता नहीं है? मतलब क्या सावधानी अगर ना भी बरतेंगे तो भी ठीक है। मेन से जुड़े बिजली के बल्ब को कभी न छुएं, जो बल्ब बल्ब है उसे कभी ना छुएं। कभी भी मेन से विद्युत आपूर्ति आपूर्ति के प्रयोग न करें। कभी भी मेन से विद्युत आपूर्ति के साथ प्रयोग न करें, मतलब मेन स्विच जहां लगा है वहां पे कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। तो देखो ये तो नहीं है। फ्यूज तार को बदलने के लिए किसी भी तार का प्रयोग न करें, तो फ्यूज तार बदलने के लिए हमें क्या है, किसी भी तार का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो ये भी हम क्या है, नहीं, हमें क्या करना चाहिए, देखो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, तो देखो क्या हो जाएगा इसका आंसर। यहाँ पे क्या कहा गया है कि मेन से अगर कोई बल्ब लगा हुआ है तो उसको नहीं छूना चाहिए। कभी भी किसी विद्युत आपूर्ति के साथ में कोई छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। फ्यूज़ तार को बदलने के लिए कभी भी किसी तार का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सारी सेफ्टी हमें करनी चाहिए, मतलब इनका ध्यान रखना चाहिए। स्विच को कभी भी चालू स्थिति में चालू न करें, मतलब स्विच ऑन, अगर आप स्विच ऑन नहीं करोगे तो इलेक्ट्रिसिटी कैसे चलाओगे ना। तो यहाँ पे डी आंसर करेक्ट होगा कि आप किसी भी स्विच को चालू कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ बाकी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो क्या हो जाएगा सेकंड का आंसर।
बल्ब बल्ब में एक पतला तार होता है जिसे फिलामेंट कहते हैं। ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। जब बल्ब फ्यूज होता है तो विद्युत धारा प्रवाहित होती है, सर्किट में बहती है, सर्किट में प्रवाहित नहीं होते। जब बल्ब यहाँ पे लिखा है फ्यूज होता है तो उसके अंदर कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती है, तो बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक चमकता हुआ बल्ब किसके कारण गर्म होता है? जब एक बल्ब चमकता है तो वो गर्म हो जाता है, किसके कारण? उस धारा के तापन प्रभाव के कारण, तो जो उसकी हीट एनर्जी है उसके कारण। तो ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं क्या कहा गया है फोर्टीन में। जब प्रकाश किसी अपारदर्शी वस्तु पर पहुंचता है, अपारदर्शी वस्तु क्या होती है? जिसमें से लाइट आर पार नहीं जा सकती। जैसे कि ये कोई वस्तु है तो लाइट इसके आर पार नहीं जा सकती है, तो प्रकाश वस्तु के माध्यम में से जाने से रोका जा सकता है, जिससे कि दूसरी तरफ अंधेरा या छाया रह जाती है। तो यहाँ पे क्या रह जाती है? छाया। यदि कोई वस्तु पारदर्शी, पारदर्शी क्या है? जिसके आर पार लाइट जा सकती है, प्रकाश जा सकता है, पारदर्शी है तो प्रकाश उसमें से गुजर सकता है। यदि वस्तु चमकदार है तो प्रकाश उसमें से अलग दिशा में परावर्तित हो जाएगा। अब देखो क्या कहा गया, निम्नलिखित में से कौन सी अदीप्त वस्तु है, मतलब जो स्वयं नहीं जलती है, तो टॉर्च, सूर्य, विद्युत रोशनी, कुर्सी। तो डी आंसर देखो, डी यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वे पदार्थ जिनमें से होकर प्रकाश आंशिक रूप से गुजर सकता है तथा जिनमें से वस्तुएं स्पष्ट रूप से नहीं देखी जा सकती। मान लो ये कोई पदार्थ है, इसके आर पार वस्तुओं को साफ साफ नहीं देखा जा सकता, तो प्रकाश क्या है, इसमें से थोड़ा थोड़ा गुजर सकता है, आंशिक रूप से गुजर सकता है और स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता, तो उन्हें हम पारभासी कहते हैं। सी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु चमकदार वस्तु है? तो पेंसिल, कुर्सी, सूर्य और मेज। तो क्या हो जाएगा? सी, सूर्य यहाँ पर क्या है? चमकदार वस्तु है। इसके अथवा में क्वेश्चन दिया गया है, वे वस्तुएं जो प्रकाश को अपने में से होकर गुजरने देती है कहलाती है। तो ऐसी वस्तुएं जो प्रकाश को गुजरने देती है, ए पारदर्शी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नीचे मानव मादा प्रजनन का प्रणाली का एक नामांकित चित्र दिया गया है। ये अंडाशय है, अंडवाहिनी और गर्भाशय। अब उसी से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन? अंडाणु और शुक्राणु का निषेचन होता है अंडाशय, गर्भाशय, योनि या अंडवाहिनी या फेलोपियन ट्यूब। तो ए आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अंडाणु की वृद्धि एवं विकास होते हैं, तो अंडाणु की वृद्धि अंडाशय में होता है, डी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, भ्रूण की वृद्धि एवं विकास होता है। तो जो भ्रूण है, जो, जो मादा के गर्भ में बन रहा है उसे भ्रूण कहते हैं, उसकी वृद्धि और विकास कहाँ होता है? गर्भाशय में। बी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। शुक्राणु और अंडाणु के निषेचन से किसका निर्माण होता है? तो शुक्राणु और अंडाणु के निषेचन से युग्मनज का निर्माण होता है। तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी हम रीड कर लेते हैं। प्रजनन पहले प्रजनन पहले से मौजूद व्यक्तियों में नए व्यक्तियों का निर्माण करता है। इस प्रकार प्रजनन को एक जैविक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिससे कि जीव अपने समान संतानों को जन्म देते हैं, संतान बढ़ती है, परिपक्व होती है, बदले में नई संतान पैदा करती है। तो अंडाणु का निर्माण होता है, अंडाणु का निर्माण कहाँ पर होता है?
अंडाणु का निर्माण होता है अंडाशय में। सी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जंतुओं में प्रजनन की कितनी विधियां पाई जाती है? तो जंतुओं में दो प्रकार का प्रजनन होता है, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया, फीटस होते हैं। फीटस किसे कहते हैं? फीटस होता है अच्छी तरह से विकासशील जो भ्रूण होता है, एक भ्रूण बनता है और जो विकासशील होता है, थोड़ा बन रहा होता है, उसे हम फीटस कहते हैं। तो बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जरायुज जीव वे होते हैं जो अपने जैसे सीधे क्या करते हैं, अपने जैसे जीव विकसित करते हैं। तो बी आंसर सीधे विकसित जीव पैदा करते हैं, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमारा सैंपल पेपर है। इसी तरह के सारे सैंपल पेपर आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो कमेंट और लाइक ज़रूर करिएगा, जितने ज़्यादा लाइक आएंगे उतने ही ज़्यादा मैं आप लोगों के लिए सैंपल पेपर बनाऊंगी। और आप लोग मुझे ये कमेंट करके कोई क्वेश्चन है तो वो भी पूछ सकते हैं। Thank you guys.